एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, ऑलरेडी भारत की मेन स्ट्रीम ऑटो कंपनीज है, स्पेशल टू व्हीलर्स कंपनीज की बात करते हैं हम, बजाज, टीवीएस, ये अपने अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च कर चुकी है। होंडा की तरफ से कोई अपडेट नहीं है। हीरो मोटोकॉर्प बिल्कुल वो कई प्रोटोटाइप्स पर काम कर रहा है, उम्मीद है कि इसी साल कोई ना कोई उनका प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हो जाएगा। होंडा की तरफ से आज भी कोई अपडेट नहीं है, लेकिन आज जिस मॉडल पर हम बात करेंगे वो है सुजुकी का BURGMAN। बिल्कुल दोस्तों, उसके इलेक्ट्रिक वर्जन पर आज का अपडेट रहेगा। पिछले महीने भी अपडेट आया था कि उसको टेस्टिंग के दौरान, BURGMAN के इलेक्ट्रिक वर्जन की टेस्टिंग के दौरान देखा गया था। तब मैंने वीडियो इसलिए ही नहीं बनाई थी क्योंकि तब उसकी कुछ टेक्निकल डिटेल, स्पेसिफिकेशन कुछ भी आइडिया नहीं था, बट आज उससे जुड़े कुछ अपडेट क्लियर हुए हैं तो मैं ये वीडियो बना रहा हूं। एक बार फिर से सुजुकी के BURGMAN का इलेक्ट्रिक स्कूटर को ड्यूरिंग टेस्टिंग देखा गया और इस बार बिल्कुल नेक्ड ओपन सारा क्लियर था। और अगर हम आउटर स्पेस की बात करें, आउटर लुक की बात करें तो बिल्कुल maxi style scooter है ये और देखने में बिल्कुल जो I S E यानी पेट्रोल पावर जो स्कूटर उसके जैसा ही है, लेकिन इंटरनल बहुत कुछ इसमें चेंज किया गया है। इसमें परमानेंट मैग्नेट एसी मोटर लगाई गई है, बेल्ट ड्राइव सिस्टम रहेगा सारा, जो कि अच्छी बात है। जो पावर आउटपुट है फाइव टू सिक्स किलोवाट के आसपास रहेगी। लिथियम आयन बैटरीज रहेगी, उसकी पावर का भी आइडिया नहीं है लिथियम आयन बैटरीज, लेकिन आपको यहाँ पर हंड्रेड से लेकर वन ट्वेंटी किलोमीटर की रेंज मिनिमम मिलेगी। टॉप स्पीड की बात करें तो मिनिमम 80 किलोमीटर पर आवर की आपको यहाँ टॉप स्पीड मिलेगी। अगर फीचर्स की बात करें, जो अभी तक कुछ सिंपल इन फोटोज से जो आप फोटोज देख रहे हैं, इससे जो हमें कुछ आइडिया हुआ है वो है कि ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल यहाँ देखा गया, जिसमें मैक्सिमम इंफॉर्मेशन आपको उसमें मिलेगी, चाहे वो बैटरी चार्ज हो, किलोमीटर हो, रन या अदर जितनी भी न्यूज इंफॉर्मेशन है आपको स्कूटर से रिलेटेड इस टच स्क्रीन में, माफ कीजिए, इस डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल में दिखाई देगा। इसके अलावा जिसके दोनों टायर्स हैं, डिस्क ब्रेक लगी हुई हैं, अलॉयज व्हील, एक स्टाइलिश अलॉय व्हील भी आपको दिए जाएंगे, ऑप्शन रहेगी। इसके अलावा जो कनेक्टिविटी है, ऐप बेस्ड स्मार्ट कनेक्टिविटी आपको यहाँ मिलने वाली है। लाइट्स फ्रंट एंड बैक दोनों ही आपको एलईडी लाइट्स मिलेगी, डीआरएल की भी साथ में रहेगा। इसके अलावा जैसे मैंने पहले बताया आपको, जो यहाँ पर टॉप स्पीड है 80 किलोमीटर पर आवर की मिलने वाली है। अक्सर कई स्कूलों में थोड़ा सा इसको, स्कूटर्स में इसको कैप किया गया है, 60 किलोमीटर 60 की स्पीड तक कैप किया गया है ताकि रेंज ज़्यादा मिले। बट यहाँ पर आपको मिनिमम, क्योंकि एक परफॉर्मेंस बेस्ड स्कूटर रहेगा, प्रीमियम सेगमेंट में रहेगा, तो आपको 80 किलोमीटर की कम से कम टॉप स्पीड यहाँ जरूर मिलेगी। जब भी लॉन्च होगा इसका सीधी टक्कर रहेगी एथर के 450X के साथ, बजाज चेतक के साथ, टीवीएस के आई क्यूब के साथ। और कंपनी की तरफ से कोई अभी तक वैसे अपडेट नहीं है लॉन्च होने का, बट मेरा मानना है कि इसको इसी साल, बिल्कुल दोस्तों इसी साल दिवाली के आसपास लॉन्च किया जाएगा। अभी तभी इसको बार बार ड्यूरिंग टेस्टिंग देखा जा रहा है। अगर प्राइस की बात करें, बेशक प्रीमियम सेगमेंट है, बट मेरा मानना है कि सुजुकी इसको कोशिश करेगी एक लाख से नीचे इसका प्राइस रखा जाए, अदरवाइज ये आउट ऑफ कंपटीशन हो जाएगा। तो जहां थम्स अप है सुजुकी के लिए कि एटलीस्ट उन्होंने कुछ तो शुरू किया है, वहीं थम्स डाउन है होंडा मोटरसाइकिल्स के लिए। चाहे होंडा कार्स की बात कीजिए, चाहे होंडा स्कूटर्स की बात कीजिए, ये बिल्कुल ही फिसड्डी निकली कंपनी electric vehicle सेगमेंट की प्रमोशन के लेके बड़ा सा जीरो इनके पल्ले है। कुछ नहीं, आर एन डी के नाम पर कुछ नहीं, सिर्फ ये हम भारतीयों से पैसा कमाना जानते हैं। इनको कोई टेंशन नहीं है इन्वायरमेंट की, पोल्यूशन की, कितने मरते हैं, कोई टेंशन नहीं है दोस्तों। ऐसी कंपनीज का बाइकाट करना चाहिए, बनता है करना। अगर आज नहीं करेंगे तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा, हमारी जैसी तैसी निकल जाएगी। मैं 40 साल का हो गया हूं, मैं फिर कहता हूं, हमारी जैसी तैसी निकल जाएगी, हमारी आने वाली जनरेशन हमें माफ नहीं करेगी। ये था आज का ओवरऑल अपडेट। आपका क्या कहना अपडेट के बारे में अपने कमेंट जरूर जरूर बताइएगा। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।